नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIPLAV STOCKS में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Colgate Palmolive में। Long term में ये Stock आपका पैसा डूबने नहीं देगा और Multibagger रिटर्न भी देता है Stock. तो अगर आप Stock में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो तो ये वीडियो पूरा देखिएगा। इस वीडियो में मैं Stock के बारे में लगभग पूरी जानकारी कवर करने की कोशिश किया हूँ। तो सबसे पहले इस वीडियो में मैं Stock के बारे में जो वैल्यूएशन है, वैल्यूएशन दिखाऊंगा इस Stock का। उसके बाद Stock का शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाऊंगा। फिर चलेंगे इसका लास्ट थ्री क्वार्टर का जो रिजल्ट था वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। उसके बाद चलेंगे इसका बैलेंस शीट के ऊपर और फिर चलेंगे इसके चार्ट के ऊपर, जहाँ पे दिखाऊंगा मैं Long term में इसने Multibagger रिटर्न दिया है नहीं दिया। उसके बाद चलेंगे एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहाँ पे मैं बाकी जानकारी आप लोगों को दूंगा, जैसे कि आज इसका ट्रेडिंग डे कैसा रहा, इसकी डिलीवरी डेटा और इसने जो लास्ट डिविडेंड दिया था वो कब दिया था और कितना दिया था, ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ साथ बेल आइकन आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ऐसे Stock मार्केट से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं, तो प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले वैल्यूएशन की बात करते हैं। तो वैल्यूएशन में सबसे पहले मार्केट कैप यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन देखते हैं। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देख सकते हो thirty one thousand three hundred forty point nine zero crore का मार्केट कैप है, यानी इकतीस हज़ार तीन सौ चालीस दशमलव नब्बे करोड़ का मार्केट कैप है। मार्केट लॉ जो है हर Stock की तरह वन है, यानी एक है। पी की बात करें तो thirty eight point eight two है, यानी अड़तीस दशमलव बयासी। इंडस्ट्री भी fifty seven point four one है, यानी सत्तावन दशमलव इकतालीस। तो यहाँ पर देख सकते हो Stock का भी इंडस्ट्री पी से कम कम है, तो आपको बता दो किसी भी Stock के लिए प्लस पॉइंट माना जाता है, पॉजिटिव माना जाता है कि Stock का भी इंडस्ट्री पी से कम हो तो अच्छा माना जाता है। तो उसके बाद आप देख सकते हो बुक वैल्यू जो fifty three point nine one है, सॉरी वन नाइन है, यानी तिरपन दशमलव उन्नीस है। ई पी एस की बात करें twenty nine point seven eight है, यानी उनतीस दशमलव अठहत्तर है। डिविडेंड परसेंटेज देखिए काफ़ी हाई है, ज़बरदस्त डिविडेंड परसेंटेज है, two two three double zero dividend percentage है, यानी तेईस सौ दो हज़ार तीन सौ परसेंट डिविडेंड देती है, तो ज़बरदस्त डिविडेंड परसेंटेज है। उसके बाद पी सी की बात करें तो thirty two point four five है, यानी बत्तीस दशमलव पैंतालीस है। प्राइस बुक आप देख सकते हो ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स सिक्स है, यानी इक्कीस दशमलव छियासठ है। डिविडेंड यील्ड परसेंटेज जो है वो भी काफ़ी अच्छा आप देख सकते हो, दो का डिविडेंड यील्ड परसेंटेज है तो काफ़ी अच्छा डिविडेंड यील्ड परसेंटेज है। फेस वैल्यू वन है, यानी एक है। और डिलीवरेबल परसेंटेज जो है forty nine point seven eight है, यानी उनचास दशमलव अठहत्तर है। तो ट्वेंटी परसेंट से ऊपर का डिलीवरेबल परसेंटेज अच्छा माना जाता है। तो आप देख सकते हो ट्वेंटी परसेंट से ऊपर का डिलीवरेबल परसेंटेज है तो अच्छा माना जाएगा Stock का डिलीवरेबल परसेंटेज। तो ओवरऑल वैल्यूएशन देखा जाए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि Stock का भी इंडस्ट्री से इंडस्ट्री पी से कम है, डिविडेंड परसेंटेज भी अच्छा है, तेईस सौ परसेंट का डिविडेंड परसेंटेज है तो काफ़ी अच्छा डिविडेंड परसेंटेज है।
डिविडेंड यील्ड परसेंटेज भी अच्छा दो परसेंट का डिविडेंड यील्ड परसेंटेज है, काफ़ी अच्छा डिविडेंड यील्ड परसेंटेज है। डिलीवरेबल परसेंटेज भी अच्छा है ट्वेंटी परसेंट से ऊपर का डिलीवरेबल परसेंटेज है forty nine point seven eight लगभग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का डिलीवरेबल परसेंटेज मान के चले तो काफ़ी अच्छा डिलीवरेबल परसेंटेज भी है Stock का। तो ओवरऑल वैल्यूएशन काफ़ी अच्छा है। इसके बाद चले चलते इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देख सकते हो दिसंबर 2018 और जून 2018 का डेटा काफ़ी पुराना डेटा है, यही डेटा मुझे मिल पाया, इसीलिए मैं आपको यही डेटा दिखाने जा रहा हूँ। तो आप देखिए सबसे पहले प्रमोटर्स की बात करते हैं तो जून तो जून 2018 में तो fifty one percent share promoters के पास था, दिसंबर 2018 में 51 परसेंट शेयर ही प्रमोटर्स के पास था, यानी दोनों ही आपको बता दो क्वार्टर में 51 परसेंट शेयर ही प्रमोटर्स के पास था। प्लेस शेयर जो है जीरो जीरो है, जून 2018 में भी जीरो और दिसंबर 2018 में भी एटीन में भी जीरो, यानी जो प्रमोटर्स अपने शेयर गिरवी रखते हैं उसको प्लेस शेयर कहा जाता है। तो आप देख सकते हो दोनों ही क्वार्टर में जीरो जीरो, किसी भी प्रमोटर्स ने अपने शेयर गिरवी नहीं रखा था। इसके बाद एफ आई आई यानी फॉरेन इन्वेस्टर की बात करते हैं, एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर होता है। तो आप देख सकते हो जून 2018 में जो एफ आई आई की होल्डिंग थी 11.49 थी, यानी ग्यारह दशमलव उनचास थी। और दिसंबर 2018 में 13.86 थी, यानी तेरह दशमलव छियासी थी। इसके अलावा टोटल डी I I की बात करता हूँ जून 2018 में 18.87 यानी अट्ठारह दशमलव सत्तासी था। दिसंबर 2018 में 16.67 यानी सोलह दशमलव सड़सठ था। फिर आपको बता दूँ काफ़ी पुराना शेयर होल्डिंग पैटर्न है, लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी मुझे मिल नहीं पाया, मैंने बहुत सर्च किया नेट पे, जैसे मुझे मिलता है मैं आप लोगों को जरूर दिखाऊंगा लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न Stock का। और इसके बाद फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात करता हूँ, जून 2018 में तो जीरो पॉइंट ट्वेल्व यानी बारह जीरो दशमलव बारह, दिसंबर 2018 में जीरो पॉइंट जीरो एट यानी जीरो दशमलव जीरो आठ है। इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन की बात करते हैं, इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन आप देख सकते हो जून 2018 में एट पॉइंट एटीन है, और दिसंबर 2018 में फाइव पॉइंट फाइव एट है। एम एफ यानी म्यूचुअल फंड कंपनी से एक और इन्वेस्ट इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर होते हैं, जून 2018 में तो सिक्स पॉइंट एट फोर यानी छः दशमलव चौरासी और दिसंबर 2018 में सिक्स पॉइंट जीरो नाइन यानी छः दशमलव जीरो नौ। अदर डी I S की बात करता हूँ तो जून 2018 में थ्री पॉइंट सेवन थ्री यानी तीन दशमलव तिहत्तर, दिसंबर 2018 में फोर पॉइंट नाइन टू यानी चार दशमलव बानवे। अदर्स की बात करते हैं यहाँ पर देख सकते हो जून 2018 में एटीन पॉइंट सिक्स टू यानी अट्ठारह दशमलव बासठ और दिसंबर 2018 में एटीन पॉइंट फोर एट यानी अट्ठारह दशमलव अड़तालीस। तो ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो काफ़ी अच्छा था। आपको बता दो एक लगभग एक साल दो तीन महीने पहले की आपको बता दो शेयर होल्डिंग पैटर्न है तो काफ़ी अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न था। अभी जो लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न होगा आपको बता दो इससे थोड़ा बहुत जरूर चेंज होगा, तो जैसे लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न मिलता है मैं आप लोगों को जरूर दिखाऊंगा। और इसका चले चलते इसके जो लास्ट थ्री क्वार्टर का रिजल्ट था और रिजल्ट मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो दिसंबर 2019, सितंबर 2019 और जून 2019 का डेटा है। तो सबसे पहले नेट सेल देखते हैं तो नेट सेल आप देख सकते हो जून टू थाउजेंड नाइनटीन में एक हज़ार पचहत्तर दशमलव निन्यानवे करोड़ का नेट सेल था। वहीं सितंबर 2019 में आपको तो नेट सेल में इंक्रीज हुआ था, नेट सेल बढ़ा था, एक हज़ार दो सौ तेरह दशमलव इक्कीस करोड़ का नेट सेल हो गया था।
और दिसंबर 2019 में एक हज़ार एक सौ छत्तीस दशमलव जीरो दो करोड़ का नेट सेल था, जो कि बता दूँ सितंबर के नेट सेल से दिसंबर के क्वार्टर में नेट सेल में थोड़ी गिरावट रही थी, यानी कम हुआ था नेट सेल। इसके अलावा नेट प्रॉफिट की बात करें, सबसे बॉटम में आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट है। तो जून 2019 में जो नेट प्रॉफिट था आप देख सकते हो एक सौ उनहत्तर दशमलव ग्यारह करोड़ का नेट प्रॉफिट था। वही सितंबर में देख सकते हो काफ़ी इंक्रीज हो गया था नेट प्रॉफिट में, दो सौ चवालीस दशमलव ग्यारह करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया था। और दिसंबर में फिर डिक्रीज हो गया, यानी नेट प्रॉफिट में कमी आ गई, एक सौ निन्यानवे दशमलव दस करोड़ का नेट प्रॉफिट था दिसंबर के क्वार्टर में। तो कंपनी को सोचना चाहिए कि अपना नेट प्रॉफिट कैसे बढ़ाए, इससे कंपनी को ग्रोथ करने में आपको तो अच्छा मौका मिलेगा, अच्छी मदद मिलेगी, नेट प्रॉफिट बढ़ाएगा तो कंपनी कंपनी नेट प्रॉफिट बढ़ाएंगे तो अपने ग्रोथ पे लगा पाएगी। तो चलिए इसके बाद बात करते हैं इसके बैलेंस शीट की। तो बैलेंस शीट में मार्च 2019 और मार्च 2018 का डेटा है। तो सबसे पहले टोटल शेयर कैपिटल की बात करें तो टोटल शेयर कैपिटल मार्च 2018 में जो था सत्ताईस दशमलव बीस करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल था और मार्च 2019 में सत्ताईस दशमलव बीस करोड़ का ही टोटल शेयर कैपिटल था। इसका सेकंड नंबर में नेटवर्थ देखते हैं तो नेटवर्थ मार्च 2018 में एक हज़ार पाँच सौ चौबीस दशमलव इकसठ करोड़ का नेटवर्थ था। वही मार्च 2019 में आप देख सकते हो एक हज़ार चार सौ छियालीस दशमलव पचहत्तर करोड़ का नेटवर्थ था। उसके बाद बात करते हैं टोटल डेप्ट की। ये किसी भी बैलेंस शीट के लिए इंपॉर्टेंट होता है टोटल डेप्ट, यानी कंपनी को और कर्जा कितना है। तो टोटल डेप्ट आपको बता दो किसी भी बैलेंस शीट में इंपॉर्टेंट होता है, किसी भी कंपनी के बैलेंस शीट में। तो टोटल डेप्ट इस आप देख सकते हो इस बैलेंस शीट में मार्च 2018 में जीरो जीरो यानी कोई कर्जा नहीं था कंपनी के ऊपर। आपको बता दूँ मार्च 2018 में। मार्च 2019 में आप देख सकते हो कर्जा हो गया था ये कंपनी, तो इस बारे में कंपनी को सोचना चाहिए, अपने कर्जा को क्लियर करना चाहिए। आप देख सकते हो seventy seven point seven one crore का कर्जा था, नहीं सतहत्तर दशमलव इकहत्तर करोड़ का कर्जा था। तो इस बारे में कंपनी को सोचना चाहिए, कर्जा क्लियर करना चाहिए ताकि अपना जो नेट प्रॉफिट हो अपने ग्रोथ पे लगा पाए और कर्जा क्लियर करके एक डेट फ्री कंपनी बने। तो कंपनी को आपको बता दूँ फ़ायदा मिलता है इससे, अपना जो नेट प्रॉफिट है वो अपने ग्रोथ पे लगा पाती है। इसके बाद चले चलते इसके चार्ट के ऊपर। तो चार्ट में आप देख सकते हो आज का जो क्लोजिंग प्राइस है एक हज़ार एक सौ छियासठ रुपये नब्बे पैसे पे क्लोज हुआ है। चौंतीस रुपये Stock नीचे था, two point eight three percent का आपको तो नेगेटिव रिटर्न है आज के दिन, यानी दो दशमलव तिरासी परसेंट आपको तो डाउन था Stock, चौंतीस रुपये नीचे था। पिछले पाँच दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले पाँच दिन में आप देखें तो दस दशमलव पाँच परसेंट डाउन था, एक सौ छत्तीस रुपये तीस पैसे आपको तो नीचे गया पिछले पाँच दिन में Stock. पिछले एक महीने की बात करें तो पिछले एक महीने में आप देख सकते हो बारह दशमलव बयालीस परसेंट डाउन था, यानी बारह दशमलव बयालीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया पिछले एक महीने में। एक सौ पैंसठ रुपये पैंतालीस पैसे नीचे गया आपको तो पिछले एक महीने में Stock. पिछले छः महीने की बात करते हैं पिछले छः महीने में दस दशमलव सात परसेंट आपको तो नेगेटिव परफॉर्मेंस रहा, एक सौ उनतालीस रुपये नब्बे पैसे नीचे गया पिछले छः महीने में। ईयर टिल डेट की बात करें यानी एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक की तो बीस दशमलव एक परसेंट का नेगेटिव परफॉर्मेंस रहा, एक परसेंट एक बीस दशमलव एक परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया पिछले सॉरी एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक।
और दो सौ चौरानवे रुपये बीस पैसे नीचे गया Stock एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक। और पिछले एक एक साल की बात करते हैं, पिछले एक साल का परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हो, नौ दशमलव तीन परसेंट का नेगेटिव परफॉर्मेंस नेगेटिव रिटर्न रहा है। एक सौ उन्नीस रुपये नीचे गया पिछले एक साल में Stock. पिछले पाँच साल की बात करें तो पिछले पाँच साल में थोड़ा बहुत पॉजिटिव रिटर्न रहा है, सोलह दशमलव जीरो नौ परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। और एक सौ इकसठ रुपये पचहत्तर रुपये से ऊपर गया पिछले पाँच साल में Stock. मैक्सिमम चार्ट की बात करते हैं, जैसे कि मैंने लिख रखा Multibagger है तो मैं Long term में मैक्सिमम चार्ट में आप देख सकते हो Multibagger है। पंद्रह सौ अठहत्तर परसेंट का रिटर्न है, एक हज़ार पाँच सौ अठहत्तर दशमलव सत्ताईस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, तो ज़बरदस्त रिटर्न है। और एक हज़ार सत्तानवे रुपये सैंतीस पैसे Stock ऊपर गया Long term में। दो हज़ार दो से दो हज़ार बीस तक का डेटा है, लगभग अट्ठारह सालों में पंद्रह सौ अठहत्तर परसेंट का रिटर्न आपको तो, तो Multibagger रिटर्न ही कहा जा सकता है। तो Multibagger रिटर्न भी देता है Stock, आप देख सकते हो Long term में। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो तो Long term में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। इसके बाद चले चलते हैं एनएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे बाकी जानकारी मैं आप लोगों को देता हूँ। तो क्लोजिंग प्राइस मैं आज के पहले बता चुका हूँ, एक हज़ार एक सौ छियासठ रुपये नब्बे पैसे, जो चौंतीस रुपये डाउन था, दो दशमलव तिरासी पैसे नीचे था Stock आज। और प्रीवियस क्लोज जो था एक हज़ार दो सौ नब्बे रुपये पैसे का था। ओपन जो हुआ था एक हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये साठ पैसे पे हुआ था। हाई जो लगा था एक हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये साठ पैसे का ही हाई था। ओपन जिस पे हुआ था हाई भी उसी पे लगा था। और लो जो लगा था एक हज़ार चार, एक हज़ार एक सौ चवालीस रुपये पैंतालीस पैसे का लो लगा था। क्लोज एडजस्टेड प्राइस जो है एक हज़ार एक सौ छप्पन रुपये बीस पैसे का। Fifty two week high, fifty two week low की बात करते तो फिफ्टी टू वीक हाई आप देख सकते हो एक हज़ार छः सौ बयालीस रुपये साठ पैसे का, जो कि आठ नवंबर दो हज़ार उन्नीस को लगा था। फिफ्टी टू वीक लो की बात करते तो फिफ्टी टू वीक लो आप देख सकते हो रेड कलर में एक हज़ार चौरासी रुपये पचपन पैसे का, जो कि तेरह मार्च दो हज़ार बीस को लगा था, यानी लास्ट फ्राइडे को लगा था। तो ये fifty two week low, fifty two week high हो गया। अब बात करते हैं सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन के, यानी Stock की डिलीवरी कैसे हुई है आज, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सोलह मार्च दो हज़ार बीस का डेटा है, चार बजे तक का पूरा। तो आज जो टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुआ आप देखो पाँच लाख बयासी हज़ार नौ सौ पचहत्तर क्वान्टिटी ट्रेड हुआ है। उसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी जो है दो लाख छियानवे हज़ार नौ सौ नवासी क्वांटिटी जो है डिलीवरेबल क्वांटिटी है। और परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल क्वांटिटी आप देख सकते हो fifty point nine four percent की डिलीवरी हुई है, पचास दशमलव चौरानवे परसेंट की डिलीवरी, तो काफ़ी अच्छा डिलीवरी हुई है। ट्वेंटी परसेंट से ऊपर की डिलीवरी अच्छी बनाई जाती है, बीस परसेंट से ऊपर की डिलीवरी अच्छी बनाई जाती है, तो यहाँ पे देख सकते हो बीस परसेंट से काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिलीवरी हुई है। तो ज़बरदस्त डिलीवरी हुई है Stock की, और इससे आपको तो Stock को आगे जाके फ़ायदा मिलेगा। और इसके बाद चले इसने जो लास्ट डिविडेंड दिया था वो कब दिया था और कितना दिया था ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो इसने जो लास्ट डिविडेंड दिया था आप देख सकते हो आपके सामने पाँच नवंबर 2019 को डिविडेंड दिया था बारह रुपये पर शेयर का, और आठ रुपये पर शेयर डिविडेंड दिया था चार जून 2019 को, और पाँच अप्रैल 2019 को भी डिविडेंड दिया था, लेकिन रिकॉर्ड में नहीं है कितना दिया था इसने डिविडेंड, बट अंतिम डिविडेंड आपके सामने आप देख सकते हो पाँच अप्रैल 2019 को। सात रुपये पर शेयर डिविडेंड दिया था आप देख सकते हो पाँच अप्रैल 2019 को ही। तो देख सकते हो ये था जो इसने लास्ट डिविडेंड दिया था। और इस Stock के बारे में जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आपको प्रोवाइड किया, आपको दी है इस वीडियो में। लास्ट है आपको ही डिसीजन लेना कि आप अगर Stock में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो कर सकते हो, या अपनी रिसर्च के बाद इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो तो कर सकते हो, या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी सलाह ले सकते हो इन्वेस्टमेंट करने के।
तो देख लीजिएगा लास्ट में आपको डिसीजन लेना है कि आपको स्टॉक में इन्वेस्ट करना नहीं करना। और लास्ट में आप लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड हम वीडियो लाते हैं तो प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर कीजिएगा। जो लाइक का ब्लैक नीचे ब्लैक कलर में बटन दिख रहा है उसको ब्लू जरूर कीजिएगा। एंड आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, वहाँ पर आके जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। एंड हमारे इस चैनल के बारे में आपका कोई सजेशन है तो आप जरूर दीजिएगा। एंड I hope इतने रिक्वेस्ट का आप लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया होगा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलता है अगले वीडियो में, जय हिंद।